भारत में जहां एक ओर सरकार और हमारे कोरोना योधा इस संकट की घड़ी में जी जान से जुटे हैं जिससे की कोरोना को हराया जा सके वहीं दूसरी ओर जमातियों की परत दर परत खुलती जा रही कई लापरवाही किसी साजिश की ओर इशारा कर रही है सब को पता है तबलीगी का मूल उद्देश्य गैर इसलामिक लोगों को इसलाम से जोड़ना है हरिद्वार काशी, मतुरा, अयोध्या और उजयन जैसे हिंदूओं के पवित्र धार्मिक इस्थानों से तबलीगी जमात के जमातियों का पकड़ा जाना इस बात पर सोचने पर मजबूर करता है कि आखिर तबलीगी जमात के कारेकरता निजामुद्दिन मरकत से इन महतुपून हिंदू धार्मिक इस्थानों पर क्यों पहुँच गए जबकि वे यहां के निवासी भी नहीं थे अपने घरों की और जाने की बजाए वे यहां के इनके निर्देश पर पहुँचे हरिद्वार की बात करें तो कोरोना वाइरस की जात से बचने का प्रयास कर रहे तबलीगी जमात के पांच सदस्यों के खिलाफ इस्थानिय पूलिस ने हत्याक के प्रयास का मामला दर्ज किया है तबलीगी जमात के ये सदस्य राजस्थान के अलवर के रहने वाले हैं और निजामुद्दीन दिल्ली की मरकस से लोटे थे इनके एक साथी में कोविड-19 संक्रमन की पुष्टी भी हुई बनारस में जमात के दो सदस्यों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया और वहीं सहारनपूर से भी इंडोनेशिया के तबलीगी जमात के कारेकरताओं को पुलिस ने पकड़ा है अकेले उत्तर प्रदेश में ही 287 विदेशी नागरिक पकड़े गए हैं इन में से 211 की पासपोर्ट भी सीज कर दिये गए हैं लखनव में कई विदेशी नागरिकों को पकड़ा गया था जिन्होंने दिल्ली के निजामुदीन में हुए तबलीगी जमात के कारेकरम में हिस्सा लिया था अब इन्हें 14 दिन क्वैरेंटाइन करवा कर जेल भेज दिया गया है इसी तरह दो संक्रमित तबलीगी उजैन में छिपे हुए थे यही हाल तमिलनाडू और तेलंगाना के धार्मिक शहरों का भी है जमातियों के पक्ष में अपनी दलीले देने वालों को इन सवालों का भी जवाब देना चाहिए कि आखिर दिल्ली में अपने समेलन को खत्म करने के बाद जमात के लोग अपने मूल इस्थानों पर जाने की बजाए एन स्थानों पर अवैद रूप से क्यों छिपे। तमाम चीतावनी के बाद भी ये कोरोना बंबन कर क्यों घूम रहे हैं। और तो और दिनरात लोगों की सेवा में तत पर डॉक्टर, नर्स, पुलिस और सफाई कर्मियों से इनके और इनके समर्थकों द्वारा अभध्र व्यवार किया जा रहा है। केंद्रिय स्वास्थय मंत्रा लेके ताजी आँकड़े के अनुसार 17 राज्यों में कोरोना के वाईरस को जमातियों द्वारा पहुचाये गया। अभी तक देश में कोरोना के कुल रोग्यों में इनके द्वारा संक्रमित होने वालों का आकड़ा 50 फीसदी तक जाता है। सिर्फ तमिल नाडू के 1000 संक्रमित लोगों में से 900 से ज्यादा संक्रमन का इतिहास दिल्ली से लोटे तबलीगी जमातियों से ही जुड़ा है। झाल